आप लोगों को मेरा नमस्कार, मैं Upendra Anmol. आज हम सभी लोग चर्चा करेंगे भारत सरकार के द्वारा लिए गए अब तक के सबसे बड़े विनिवेश के निर्णय के बारे में, जिसको बिगेस्ट Disinvestment निर्णय के रूप में देखा जा रहा है और मिशन विनिवेश के नाम का नाम भी दिया जा रहा है। और आप देख रहे होंगे कि बहुत बड़े स्तर पर अनेक जो है संस्थाओं के द्वारा इसका विरोध भी किया जा रहा है। सबसे पहले ये बिगेस्ट Disinvestment का डिसीजन या निर्णय क्या है, इसको आप समझें। भारत की सरकार के द्वारा पाँच कंपनियों के विनिवेश का निर्णय लिया गया, वह भी स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजिक Disinvestment, रणनीतिक विनिवेश का निर्णय, जिसमें BPCL Bharat petroleum corporation limited, number दो shipping corporation of India, number तीन container corporation of India Concor, और नंबर चार Tehri hydro development corporation THDC, और नंबर पाँच सरकार के द्वारा जो निर्णय लिया गया है वो north east north eastern electrical power corporation NEEPCO NEEPCO. इन पाँच संस्थाओं का सरकार विनिवेश करना चाह रही है, जिसमें बीपीसीएल जो है, दूसरा शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, तीसरा टीएचडीसी, चौथा कॉनकॉर और पांचवा नीपको। इन कंपनियों के विनिवेश का निर्णय जब सरकार के द्वारा <clears throat> पिछले दिनों लिया गया तो इसको, इस निर्णय को लेकर के जहां एक तरफ जो है इस निर्णय का स्वागत भी हुआ है अनेक संस्थाओं के द्वारा, खासकर औद्योगिक संगठनों के द्वारा इसका स्वागत किया गया है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अनेक पार्टियों के द्वारा और ट्रेड यूनियन के द्वारा, खासकर कर्मचारी संघों के द्वारा, एम्प्लॉय एसोसिएशंस के द्वारा इसका बहुत बड़े स्तर पर विरोध किया जा रहा है। कुछ लोगों का सवाल है कि बीपीसीएल जैसी संस्था जो इतनी लाभ वाली संस्था है, जिसकी बैलेंस शीट बहुत गोल्ड है, उसको विनिवेश क्यों किया जा रहा है? लाभ वाली संस्थाओं का विनिवेश क्यों? अधिकतर जो ये पांचों संस्थाओं का हमने नाम लिया, इसमें अधिकतर संस्थाएं इस समय लाभ में हैं और इनकी बैलेंस शीट बहुत गुड है और ये एक तरीके से गोल्ड बैलेंस शीट आप कह सकते हैं। तो इस नाते यह प्रश्न उठ रहा है कि भाई ऐसी संस्थाओं का विनिवेश क्यों? तो सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे कि सरकार ने विनिवेश का ये निर्णय लिया क्यों। आपने देखा होगा कि पिछले दिनों भारत की सरकार के द्वारा कारपोरेट टैक्स में बहुत बड़ा डिसीजन लिया गया और कारपोरेट टैक्स की दरों को बहुत कम कर दिया गया, जिसको आपने देखा होगा कि 17% इफेक्टिव जो नई कंपनियों के लिए और 25% पुरानी कंपनियों के लिए इफेक्टिव जो कट ऑफ किया गया है।
एक तरीके से इस बड़े निर्णय के नाते सरकार को रेवेन्यू में लॉस होने की संभावना है और सरकार की निगम कर से होने वाली आय घट जाएगी और इस आय के घटने से भारत सरकार की का जो है राजकोषीय घाटा है, फिजिकल डिफिसिट है, वो बढ़ जाएगा, क्योंकि सरकार को कर्ज लेना पड़ेगा। इसकी तुलना में अगर आपका अपना रेवेन्यू नहीं होगा तो आपको कर्ज लेना पड़ेगा और फिजिकल डिफिसिट बढ़ जाएगा। फिजिकल डिफिसिट बढ़ने से पूरा फिजिकल डिसिप्लिन, राजकोषीय अनुशासन प्रभावित हो जाता है और अर्थव्यवस्था के बारे में नकारात्मक जो है सूचना प्रसारित होने लगती है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसियां भी फिजिकल डिफिसिट को एक सीमा में रखना ही बेहतर मानती हैं और ख़ासकर आप सभी लोग जानते होंगे आईएमएफ के द्वारा <clears throat> जो है यह निर्णय लिया गया है, यह निर्देश दिया गया है कि फिजिकल डिफिसिट को तीन परसेंट से कम रखना है। और वर्तमान में 2019-20 के लिए भारत की सरकार के द्वारा फिजिकल डिफिसिट को 3.3 परसेंट तक कंट्रोल करने का निर्णय लिया गया है। लेकिन कारपोरेट टैक्स में इतनी बड़ी कटौती के बाद क्या यह कंट्रोल हो पाएगा? इसी संदर्भ में भारत सरकार के द्वारा संसाधनों के प्रबंधन के लिए इतने बड़े विनिवेश का निर्णय लिया गया और उसमें लाभ में रहने वाली कंपनियों को के लिए विनिवेश का फैसला किया गया। तो सबसे पहले विनिवेश क्या है, रणनीतिक विनिवेश क्या है, इन कंपनियों में विनिवेश का निर्णय क्यों लिया गया और इससे क्या लाभ होगा, इन सभी पहलुओं को हम लोग एक बार चर्चा कर लें। देखिए, आप सभी लोग जानते होंगे कि सरकार के द्वारा अपने रिसोर्सेज को उन कंपनियों से निकालना, सरकार के द्वारा अपने संसाधनों को उन कंपनियों से निकालना जिनमें संसाधनों की अब आवश्यकता नहीं रह गई है या जिनमें संसाधन को रखना अब प्राथमिकता नहीं रह गई है, विनिवेश कहलाता है। एक तरीके से निवेश को वापस ले लेना विनिवेश है, Disinvestment है। जैसे सरकार कोई कंपनी लगाती है तो निवेश करती है, उसी निवेश को वापस ले लेना, सेल कर देना, दूसरे को बेच देना विनिवेश कहलाता है। और सरकार इसलिए अब ऐसा कर रही है क्योंकि जहां अपने संसाधनों को वरीयता नहीं दे रही है, अर्थात जहां वरीयता नहीं है दूसरे किसी जगह वरीयता वहां ले जाना चाहती है, तो उस संदर्भ में विनिवेश करना चाहती है। उन्नीस सौ इक्यानवे में विनिवेश के बारे में सबसे पहले बार निर्णय लिया गया और उन्नीस सौ छियानवे में रामास्वामी जो है कमेटी भी बनाई गई और बाद में विनिवेश मंत्रालय बनाया गया और इस तरीके से प्रयास किया गया। तो अब ये सवाल है कि अब की बार सरकार ने निर्णय विनिवेश का नहीं लिया, अब की बार सरकार ने निर्णय लिया है रणनीतिक विनिवेश, स्ट्रेटजी स्ट्रेटजिक Disinvestment, जिसके नाते यह कहा जा रहा है कि यह निजीकरण के रास्ते पर भारत को ले जाने वाला कदम है और सरकार धीरे-धीरे निजीकरण के रास्ते पर बढ़ रही है, इस नाते इसका विरोध किया जा रहा है। तो रणनीतिक विनिवेश क्या है? सरकार के द्वारा इक्यावन परसेंट से अधिक शेयर को बेच देना। जब सरकार इक्यावन प्रतिशत से अपने हिस्सेदारी को घटा देती है, मतलब इक्यावन प्रतिशत से अपनी हिस्सेदारी को कम कर देती है, या यूँ कहें कि पचास परसेंट से अधिक हिस्सेदारी प्राइवेट सेक्टर को बेच देती है, तो उसे रणनीतिक विनिवेश कहा जाता है। इसमें सरकार एक तरीके से अपना स्वामित्व भी बेचती है और सरकार अपने मैनेजमेंट को भी सीड कर देती है, अर्थात अपना मैनेजमेंट भी ट्रांसफ़र कर देती है निजी संस्था को। विनिवेश में सामान्यतः स्वामित्व बेचा जाता है, ओनरशिप बेचा जाता है, सरकार अपनी हिस्सेदारी बेचती थी, लेकिन रणनीतिक विनिवेश में सरकार अपने हिस्सेदारी के साथ साथ, ओनरशिप के साथ साथ सरकार अपने मैनेजमेंट को भी निजी क्षेत्र को बेच देती है। तो इस तरीके से कहा जा सकता है कि ओनरशिप प्लस मैनेजमेंट दोनों को सीड कर देना, ओनरशिप को कम कर देना, मैनेजमेंट को सीड कर देना रणनीतिक विनिवेश कहलाता। सरकार ने ऐसा निर्णय क्यों लिया? क्योंकि ऐसे निर्णय से बड़े स्तर पर विनिवेश किया जा सकता है और ज़्यादा विनिवेश से आय प्राप्त की जा सकती है। अगर सरकार थोड़ा मोड़ा शेयर बेचना चाहेगी तो सरकार के साथ निजी क्षेत्र की कंपनियां आएंगी नहीं और उनमें इंटरेस्ट भी नहीं होगा सरकार के इतने कम शेयर खरीदने का। और दूसरे जो है, जब तक कोई भी संस्था मैनेजमेंट नहीं करती है तब तक किसी भी संस्था से लाभ नहीं निकाल पाती है। इसलिए प्राइवेट सेक्टर तभी उत्सुक होगा जब उसे मैनेजमेंट करने का मौका मिलेगा, अर्थात मैनेजमेंट में जब उसकी भागीदारी होगी और सरकार जब अपने मैनेजमेंट को सीड करेगी। तो सरकार के द्वारा ये बहुत अच्छा और बहुत खूबसूरत निर्णय है कि सरकार अपने मैनेजमेंट को पांचों कंपनियों में सीड करना चाहती है और ओनरशिप को तो बेचना ही चाहती है। इससे यह जो है अब लगने लगा है कि सरकार एक लाख पाँच हज़ार करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट का, जो विनिवेश का या Disinvestment का लक्ष्य लेकर चल रही है, वह अब पूरा कर, कर ले जाएगी। तो इसलिए आप सभी को समझ में आ गया होगा कि विनिवेश क्या है और रणनीतिक विनिवेश क्या है। विनिवेश का मतलब सरकार के द्वारा अपने स्वामित्व को या अपने कुछ शेयरों को सरकारी कंपनियों से बेच देना विनिवेश कहलाता है, और रणनीतिक विनिवेश में अपने शेयरों के साथ मैनेजमेंट को भी ट्रांसफ़र कर देना निजी क्षेत्र को रणनीतिक विनिवेश कहलाता है। रणनीतिक विनिवेश को लोग निजीकरण भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जो है, जो है ओनरशिप के साथ साथ प्रबंधन भी निजी क्षेत्र में चला जाता है, तो इससे निजीकरण का दौर शुरू हो जाता है। अब दूसरा जानते हैं निर्णय, दूसरा प्रश्न ये बनता है कि ये सब किया क्यों गया। तो आप सभी लोग जानते हैं इसका तात्कालिक कारण है कि कारपोरेट टैक्स को घटाया गया, जिसके नाते सरकार का रेवेन्यू कम हो गया और रेवेन्यू सरकार के पास आय के स्रोत या रेवेन्यू कम हो गया। इसी रेवेन्यू के मैनेजमेंट, इसी रेवेन्यू के मैनेजमेंट के वर्डन के तहत सरकार के द्वारा इतने बड़े बिगेस्ट Disinvestment या विनिवेश का निर्णय लिया गया है। अर्थात सरकार अपने फिजिकल डिफिसिट को मेंटेन करना चाहती है, अपने राजकोषीय अनुशासन को कायम करना चाहती है और साथ ही साथ ऋण जीडीपी अनुपात को भी संतुलित करना चाहती है, डेप्ट जीडीपी रेशियो को भी, नहीं तो सरकार के ऊपर, सरकार के ऊपर ऋण का भार बढ़ेगा। जबकि आप सभी लोग जानते होंगे कि तेरहवें वित्त आयोग, चौदहवें वित्त आयोग ने कहा कि ऋण और जीडीपी अनुपात को लगभग बासठ परसेंट तक लाया जाए। राज्यों का जो ऋण जीडीपी अनुपात है बीस परसेंट, और केंद्र का जीडीपी अनुपात 40 से 42 परसेंट पर किया जाए तो अच्छा रहेगा। लेकिन आप सभी लोग जानते होंगे ऋण जीडीपी अनुपात अभी भी 69 परसेंट के आसपास बना हुआ है, जो सरकार के लिए चुनौती है। तो यह जो निर्णय है, यह एक तो फिजिकल डिफिसिट को मैनेज करेगा, दूसरा ऋण जीडीपी अनुपात को भी मैनेज करेगा। अच्छा, और लॉन्ग टर्म में यह पीएसयूज में सुधार का आधार बनेगा, क्योंकि सरकार विनिवेश करके आगे निर्णय ले रही कि जो भी जो सरकारी संस्थाएं ठीक से काम नहीं करेंगी, जो है उनको या तो बेच दिया जाएगा या तो उनमें इफेक्टिव मैनेजमेंट करके सुधार लाया जाएगा। मतलब भविष्य में भारत पीएसयूज में सुधार की रणनीति रखती है और पीएसयूज को मार्केट के अनुसार कॉम्पिटिटिव बनाना चाहती है, मार्केट डिसिप्लिन के अनुसार डेवलप करना चाहती है। सरकारी संस्थाओं में कार्यक्षमता और गुणवत्ता की सामान्यतः कमी देखी जाती है और उसी कमी को संतुलित करने के क्रम में विनिवेश को एक अस्त्र के रूप में अपनाया जाता है। इसके अलावा सरकार का विनिवेश के बड़े ऐलान के साथ एक यह भी मैसेज देना है मार्केट को कि सरकार अब जो है रेगुलेटर की भूमिका में रहेगी, कंट्रोलर की भूमिका में रहेगी, प्रोड्यूसर की भूमिका में सरकार नहीं रहेगी। अभी तक देखा जाए तो भारत की सरकार अनेक क्षेत्रों में जो है सप्लायर भी है, प्रोड्यूसर भी है और रेगुलेटर या कंट्रोलर भी है। यह न्यायपूर्ण नहीं माना जाता है कि एक ही संस्था जो स्वयं प्रोड्यूसर भी है वही रेगुलेट करे। जैसे आप सभी लोग जानते होंगे कि भारत की सरकार एयर इंडिया को चला रही है, मतलब इंडियन एयरलाइंस को चला रही है, मतलब इस क्षेत्र में स्वयं भागीदारी कर रही है, अर्थात सर्विसेज को प्रोड्यूस कर रही, और दूसरे पूरे एविएशन सेक्टर को, पूरे वायु यातायात के सेक्टर को सरकार रेगुलेट भी कर रही है। तो इसमें संदेह बन जाता है कि सरकार जहाँ पे रेगुलेटर भी है, सरकार जहाँ पे सप्लायर या प्रोड्यूसर भी है, वहाँ कैसे न्याय कर पाएगी जब सरकार की एक संस्था स्वयं चल रही है। जब एयर इंडिया जैसी संस्था सरकार स्वयं चला रही है तो उन दूसरी संस्थाओं के साथ कैसे न्याय कर पाएगी जो इंडिगो होगी या जो स्पाइस जेट होगी, जो गो एयर होगी या विस्तारा एयरलाइंस होगी। इन निजी कंपनियों के मन में एक भय बना रहता है कि भारत सरकार जो है रेगुलेटर की भूमिका ठीक से अदा नहीं कर पाएगी। तो इस निर्णय से सरकार यह भी मैसेज देना चाहती है कि सरकार अब रेगुलेटर की भूमिका में रहेगी, कंट्रोलर की भूमिका में रहेगी। सरकार प्रोड्यूसर और सप्लायर की भूमिका से धीरे-धीरे अपने आप को हटाएगी और जहां ज़रूरत है सरकार उन क्षेत्रों में अपनी भूमिका का निर्वहन करेगी। और वैसे भी किसी भी सरकार का यही दायित्व होता है कि वह जहां ज़रूरत है, जहां ज़रूरत का क्षेत्र है, उन गतिविधियों में नेतृत्व करे और जहां पर मार्केट काम कर सकता उन गतिविधियों को धीरे-धीरे मार्केट के हवाले करती जाए। तो इस निर्णय के अंतर्गत सरकार के द्वारा यह भी एक बड़ा निर्णय है। वैसे आप सभी लोग जानते होंगे कि मोदी वन सरकार, जिसको एनडीए वन भी कह सकते हैं इस समय का, या मोदी वन, तो मोदी वन ने 2016 में दीपम बनाने का निर्णय लिया था। Department of Investment and Public Asset Management. DIPAM एक आयोग बनाया था कि दीपम आयोग ही विनिवेश का काम देखेगा। अब जो अभी तीन चार दिन पहले जो निर्णय लिया गया है, इसमें भारत सरकार ने निर्णय लिया है कि विनिवेश का काम अब मंत्रालय नहीं मंत्रालय नहीं देखेंगे, बल्कि मंत्रालयों के साथ दीपम मुख्य नोडल एजेंसी होगी। अर्थात दीपम के नेतृत्व में मुख्यतः विनिवेश के लिए पीएसयूज का सिलेक्शन किया जाएगा और विनिवेश के लिए पीएसयूज की लिस्टिंग की जाएगी। और इसमें नीति आयोग और दीपम दोनों मिल करके विनिवेश के लिए फैसले लेंगे। अभी तक विनिवेश के लिए फैसले कौन लेता रहा है? नीति आयोग लेता रहा। उससे पहले योजना आयोग के द्वारा जो है सलाह दी जाती थी कि फला फला संस्थाओं का विनिवेश करना है, और 2015 से नीति आयोग यह जिम्मेदारी निभाती थी। लेकिन अब पिछले दिनों लिया गया निर्णय यह निर्धारित करता है कि अब नीति आयोग दीपम के दीपम के साथ मिल करके विनिवेश के कार्यक्रमों का निर्धारण करेगा। और साथ ही यह भी डिसीजन लिया गया कि विनिवेश के लिए जो जिम्मेदार मंत्रालय हैं उनके साथ जो है दीपम भी सह अध्यक्षता करेगा और सभी प्रकार के निर्णयों में भागीदारी लेगा, ताकि विनिवेश की प्रक्रिया को बहुत तीव्र किया जा सके और चार पाँच महीने के अंदर विनिवेश की प्रक्रिया को निपटाया जा सके और सरकार के लिए आवश्यक संसाधनों को जुटाया जा सके और ज़रूरत के क्षेत्रों में संसाधनों को लगाया जा सके। तो इस तरीके से देखा जाए तो यह भारत सरकार के द्वारा लिया गया बहुत ही बेहतर निर्णय है। भारत की अर्थव्यवस्था के लिए यह मील का पत्थर साबित हो सकता है, क्योंकि इस लिए गए निर्णय से तीन प्रकार के उद्देश्य पूरे होते हैं। अर्थात सरकार के द्वारा जो लिया गया बिगेस्ट Disinvestment का निर्णय पांच कंपनियों का है, बीपीसीएल का, शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का है, टेहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का है, कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का है, North Eastern Electrical Power Corporation का है, नीपिको का है। यह निर्णय तीन प्रकार से लाभदायक होगा। एक तो शॉर्ट टर्म में, बहुत कम समय में यह राजकोषीय घाटे के प्रबंधन के लिए भूमिका निभाएगा और ऋण जीडीपी अनुपात को भी मैनेज करेगा, सरकार के ऊपर देनदारी को नहीं बढ़ने देगा। और अगर दीर्घकालिक रूप से देखा जाए तो यह पीएसयू में सुधार का की नींव बनने का काम करेगा, क्योंकि अब यह निर्णय हो चुका है कि सरकार पीएसयू को ज़बरदस्ती नहीं चलाएगी, जब ज़रूरत होगी तभी चलाएगी और जब नहीं ज़रूरत होगी तो निश्चित रूप से उसके रिसोर्स का मोबिलाइजेशन करेगी, संसाधनों को वहाँ से हटाएगी और संसाधन को हटाने का सबसे बड़ा माध्यम विनिवेश है। और तीसरा सबसे बड़ा जो है मैसेज सरकार ने इस निर्णय से देने का यह काम किया है कि सरकार अब रेगुलेटर और कंट्रोलर की भूमिका में मुख्य रूप से काम करेगी। अब सरकार प्रोड्यूसर और सप्लायर नहीं रहेगी। यह एक तरीके से देखा जाए तो सरकार का इंस्टीट्यूशनल मैसेज है कि अब भारत में निवेश के लिए जो है अनुकूल दशा है, क्योंकि भारत सरकार रेगुलेटर, सर्विस फैसिलिटेटर और सर्विस प्रोवाइडर की भूमिका में होगी और फ्रेंडली काम करेगी संस्थाओं के साथ मिल करके। देखिए, निजी क्षेत्र में किसी भी संसाधन का जाना बुरा नहीं होता है। सरकार इसलिए नहीं बनाई जाती है कि वह अनेक चीज़ों को प्रोड्यूस करेगी और अनेक सेवाओं का उत्पादन करेगी और जनता सीधे लाभ उठाएगी या लोग उसका लाभ उठाएंगे, बल्कि सरकार की मुख्य भूमिका होती है कि आर्थिक गतिविधियों को और जानते सुविधाओं को उत्पन्न करवाते रहना और नए-नए क्षेत्रों में जहाँ-जहाँ पे संभावनाएं हैं, जो नई संभावनाएं होती हैं, जहाँ कोई निजी क्षेत्र काम नहीं कर सकता, जो लाभ का क्षेत्र नहीं है, वहाँ स्वयं काम करना और बाकी क्षेत्रों में सबके लिए जो है फैसिलिटेटर की भूमिका निभाना, सबके लिए अवसर उत्पन्न करना। तो आप सभी विद्यार्थी जो लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या अन्य किसी परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हैं, वो इस डिसीजन को कॉपी में, नोट्स में लिख लेंगे। पहले तो पांच कौन सी संस्थाएं हैं जिनको लेकर विनिवेश का निर्णय लिया गया, तो आप सभी लिख लेंगे बीपीसीएल जो है कॉनकॉर और SCI, shipping corporation of India, THDC और निप्पिको। तो ये पांच संस्थाओं का निर्णय। फिर विनिवेश में रणनीतिक विनिवेश क्या है, तो अब रणनीतिक विनिवेश है कि स्वामित्व के साथ साथ जो है सरकार के द्वारा अपने मैनेजमेंट को सीड कर देना, अर्थात मैनेजमेंट भी ट्रांसफ़र कर देना, तो ये रणनीतिक विनिवेश हो गया। तीसरी सबसे बड़ी बात है कि राजकोषीय घाटे के प्रबंधन के लिए, क्योंकि कॉरपोरेट टैक्स में कमी की गई थी, तो कॉरपोरेट टैक्स में एक लाख पैंतालीस हज़ार करोड़ का जो है घाटा हो सकता है सरकार को, उसी मैनेजमेंट की दिशा में एक लाख पाँच हज़ार करोड़ का मैनेजमेंट की पहल इसके माध्यम से की गई है। अच्छा, एक सवाल और बनता है जो सब अनेक लोगों का कहना है, जो विरोध कर रहे हैं, उनका कहना है कि भाई लाभ वाली संस्थाओं को क्यों बेचा जा रहा है। तो सबसे पहली बात तो लाभ वाली संस्थाओं को ही बेचा जा सकता है, नुकसान वाली संस्थाओं को कौन खरीदेगा? अगर सरकार, ये मुद्दा ये नहीं है कि लाभ और हानि, मुद्दा है कि सरकार जहां से संसाधन हटाना चाह रही है, सरकार जहां से संसाधन निकालना चाह रही है, वहां से निकाल करके सरकार दूसरे जगह संसाधन लगाएगी, दूसरे जगह संसाधन जो है, संसाधनों का मोबिलाइजेशन करेगी। मुद्दा ये है।
तो आप सभी लोग जान लें कि लाभ वाले संस्थाओं को ही बेचा जा सकता है, लाभ वाले संस्थाओं का ही विनिवेश कार्यक्रम सफल होगा, नुकसान वाली संस्थाओं का विनिवेश कार्यक्रम सफल नहीं होगा। और अगर नुकसान वाली संस्थाओं का विनिवेश करना है तो उसमें बहुत लंबा समय लग जाएगा और सरकार इसमें समय ज़ाया नहीं करना चाहती। चार पाँच महीने बचे हुए हैं, फिर नया वित्तीय वर्ष आने की संभावना है, जनवरी ऑनवर्ड नए वित्तीय वर्ष की तैयारी हो जाती है। अगर आप सरकार अभी से फोकस करेगी तो फरवरी तक जो है इन संस्थाओं में हिस्सेदारी को बेच ले जाएगी और प्रबंधन को भी ट्रांसफ़र कर देगी। और एक अप्रैल 2020 से जब नया वित्तीय वर्ष आ जाएगा तब तक सरकार के पास इस तरीके का संसाधन प्रबंधन हो जाएगा, जिससे सरकार का घाटा मैनेज हो सकता है। और अगर सरकार नुकसान वाली संस्थाओं को बेचना चाहेगी तो उसकी बोली में बहुत समय लगेगा और हो सकता है कि निजी क्षेत्र से उसके लिए बोली ही ना लगाया जाए, तो सरकार के विनिवेश कार्यक्रम फेल हो जाएंगे। तो इससे ECONOMY के लिए चुनौती आ जाएगी, क्योंकि सरकार का फिजिकल डिफिसिट बढ़ जाएगा, सरकार का जो है डेप्ट मैनेजमेंट नहीं हो पाएगा, ऋण प्रबंधन नहीं हो पाएगा। तो कुल मिला जुला के सरकार की जो अर्थव्यवस्था के बारे में जो है गलत न्यूज़ प्रसारित होगी और साथ में भारत सरकार की अर्थव्यवस्था की रेटिंग भी घटेगी। तो इन सभी मुद्दों को आप इस तरीके से देखने की कोशिश करेंगे कि विनिवेश क्या है, रणनीतिक विनिवेश क्या है, इन पांचों संस्थाओं के विनिवेश का निर्णय क्यों लिया गया और साथ में जो है इसका शॉर्ट टर्म गोल क्या है, लॉन्ग टर्म गोल क्या है और सरकार इंस्टीट्यूशनल क्या मैसेज देना चाहती है और लाभ वाले संस्थाओं का जानते विनिवेश क्यों किया गया है। तो आप सभी लोगों को धन्यवाद। अगले वीडियो में दोबारा हम आप लोगों से मिलेंगे।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.